नमस्कार दोस्तों, जेके सक्सेस पॉइंट के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। तो डियर फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं heavy Water Board Exams के लिए। तो heavy Water Board जो एग्जाम है वो अब 23, 24 और 25 जुलाई को आपका होने वाला है। उसके लिए एडमिट कार्ड है वो भी जारी कर दिए हैं। आप सभी ने अपने एडमिट कार्ड हैं वो भी चेक कर लिए होंगे। आज हम जो ड्राइवर में ऑर्डिनरी ग्रेड और जो Driver Cum Pump Operator Fireman की जो पोस्ट थी उनके लिए syllabus के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो आप वीडियो में बने रहें और वीडियो को अंत तक जरूर देखें, क्योंकि वीडियो है वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाली है। तो आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, आप ये देख सकते हैं, जब इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन जब देखेंगे heavy Water Board का, उसमें पोस्ट नंबर जो 29 है, 29 नंबर पोस्ट पर आपको दिखाई देगा driver ordinary grade group C की नॉन गेजेटेड की पोस्ट है। इसमें टोटल 20 पदों के लिए ये भर्ती है, ये करवाई जा रही है, जिसमें यूआर के 14, ईडब्ल्यूएस के 1, ओबीसी के 3, एससी और एसटी के एक एक पोस्ट के लिए इसमें अब फॉर्म है वो अप्लाई करवाए गए थे। टेंथ स्टैंडर्ड पर ये वैकेंसी थी निकाली गई थी, इसमें आपसे लाइसेंस वगैरह भी मांगा गया था। तो इसमें हम सीधे चलते हैं मोड ऑफ सिलेक्शन पर। तो इसमें सिलेक्शन की बात करें तो इसमें सबसे पहले इसमें बताया गया कि लेवल 1 आपका रिटन टेस्ट है वो होने वाला है। रिटन टेस्ट है वो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस होंगे, उसमें general knowledge, general English, arithmetic और मोटर व्हीकल एक्ट। तो इन चार टॉपिक से क्वेश्चंस है वो पूछे जाएँगे। General knowledge, general English, arithmetic और मोटर व्हीकल एक्ट। इसमें ये साफ नहीं बताया गया है कि टोटल कितने नंबर ऑफ क्वेश्चंस है वो आने वाले हैं। अगर और इस स्टिपेंडरी ट्रेनिंग कैटेगरीज की बात करें तो उसमें बताया गया है कि 50 क्वेश्चंस आएँगे, इसमें ऐसा कुछ बताया नहीं गया है। तो आप मान के चलिए कि लगभग 100 या 75 या 100 क्वेश्चन है वो इसमें पूछे जाएँगे, क्योंकि चार टॉपिक से क्वेश्चंस पूछे जाएँगे तो आप मान के चलिए 100 के लगभग क्वेश्चन है वो इसमें पूछे जा सकते हैं, या तो 75, 70 या, या 100 क्वेश्चंस इसमें पूछे जाएँगे, जिसमें general knowledge, general English, arithmetic, motor vehicle act, जिसमें मोटर व्हीकल एक्ट है उससे तो आपको जरूर से 20 के लगभग क्वेश्चन है वो पूछे जा सकते हैं। अर्थमेटिक, जनरल इंग्लिश और जो जनरल नॉलेज होगी वो बेसिक आपकी रहने वाली है। अगर आपने कोई भी अदर जो एग्जाम दिया है जैसे N P C L, B A R C और ISRO वगैरह में जो भी एग्जाम दिया है तो उसमें जो भी लेवल का जीके आता है या फिर इंग्लिश आती है तो बिल्कुल वही लेवल की इसमें आने वाली है, उसमें ज़्यादा कोई फेरबदल वाली बात नहीं है। मैथ होगी वो अर्थमेटिक बेसिक कैलकुलेशन होगी, जोड़ बाकी गुणा भाग से रिलेटेड, बोर्ड मास से रिलेटेड क्वेश्चन है वो पूछे जाएँगे। नेक्स्ट इसमें बात करें तो जनरल कैटेगरी के लिए इसमें 50% पास मार्किंग रखी गई है और ओबीसी एससी एसटी कैटेगरी के लिए 40% इसमें रखा गया है। और इसके बाद में लेवल 2 आपका होने वाला है ड्राइविंग टेस्ट। ड्राइविंग टेस्ट आपका उसमें होगा और उसके बाद उसी के आधार लेवल 1 और लेवल 2 के आधार पर आपकी जो मेरिट है वो प्रिपेयर की जाएगी। Only those candidate qualifying in level one written test will be called for level two driving test. मतलब आप अगर लेवल वन पास करते हैं उसी के बाद आपको लेवल टू के लिए ड्राइविंग टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। तो ये होते हो गई जो ड्राइवर है ऑर्डिनरी ग्रेड है उसके लिए बात। तो इसमें आपको रिटन टेस्ट में यही बात ध्यान में रखनी है कि general knowledge, general English, arithmetic, motor vehicle act, तो इन चारों टॉपिक से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। मोटर व्हीकल एक्ट वाले जो टॉपिक है उसको हम हमारे चैनल पर आपको पूरा कंफर्म पढ़ा देंगे। अगर आप पढ़ना चाहें तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बता दें कि सर ये टॉपिक हमें पढ़ना है, तो उसके लिए हम वीडियो है वो आपके लिए अवेलेबल करवा देंगे। अब हम जो ड्राइवर कम पंप ऑपरेटर वाली जो वैकेंसीज है उसके लिए डिस्कस करते हैं कि उसमें सिलेबस है वो क्या रहने वाला है। जो पोस्ट है उसमें पोस्ट नंबर थर्टी पे आप देखेंगे कि ड्राइवर कम पंप ऑपरेटर की ये पोस्ट है वो आपको दिखाई देगी। ये फायरमैन कैटेगरीज की पोस्ट है, ग्रुप सी की नॉन गेजेटेड कैटेगरी की ये पोस्ट है, ये रहने वाली है। इसमें 26 पदों के लिए आपके ये भर्ती है ये करवाई जा रही है। यूआर के 12 पद है, ईडब्ल्यूएस के एक पद है, ओबीसी का सात और एससी के थ्री और एसटी के तीन तीन पदों के लिए भर्ती है ये करवाई जा रही है। इसमें क्वालिफिकेशन की बात करें तो इसमें आपसे प्लस टू और साइंस और मैथ के जो केमिस्ट्री वाले स्टूडेंट है वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो फॉर्म फार्म वगैरह है वो आपने अप्लाई कर दिया था। तो इसमें बात करें हम मोड ऑफ सिलेक्शन है वो आपका किस प्रकार से रहने वाला है, तो इसमें बताया गया कि selection process involves physical assessment test, driving test and written exam in two stage. मतलब आपका सबसे पहले फिजिकल, फिजिकल जो असेसमेंट टेस्ट होगा, उसके बाद ड्राइविंग टेस्ट होगा और उसके बाद आपका रिटन एग्जाम है वो होने वाला है। तो सबसे पहले इसमें फिजिकल टेस्ट है वो आपका होने वाला है। Physical standard and physical assessment test, driving test will be conducted first. मतलब आपका सबसे पहले फिजिकल असेसमेंट टेस्ट होगा और ड्राइविंग टेस्ट होगा, उसी के बाद आपका रिटन एग्जामिनेशन है वो होने वाला है। तो उसमें आपको सबसे पहले फिजिकल असेसमेंट टेस्ट है उसी की तैयारी है वो आपको करके जानी है। Driving test will be conducted on those who qualify in the physical assessment test. मतलब जो स्टूडेंट फिजिकल पीएटी है उसको कंफर्म या पास आउट कर लेते हैं उन्हीं का ड्राइविंग टेस्ट है वो होने वाला है। और जो candidates qualifying in driving test will be only called for stage one preliminary test. और जो स्टूडेंट है वो स्टेज वन के लिए वही स्टूडेंट को बुलाया जाएगा जो ड्राइविंग टेस्ट और जो फिजिकल असेसमेंट टेस्ट है वो दोनों को पास कर लेते हैं। और आगे इसमें जो एग्जामिनेशन के लिए बताया गया है कि इसमें एग्जाम है वो भी टू स्टेज में होने वाला है। फर्स्ट स्टेज आपका प्रिलिमिनरी टेस्ट होगा, इसमें फिफ्टी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है वो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है पूछे जाएंगे, जिसमें मैथमेटिक्स से ट्वेंटी क्वेश्चन, साइंस से ट्वेंटी क्वेश्चंस और जनरल अवेयरनेस से टेन क्वेश्चन है वो आपके पूछे जाएंगे। प्रत्येक क्वेश्चन आपका थ्री मार्क्स का होगा और नेगेटिव मार्किंग होगी वो वन एक, एक नंबर है वो आपका नेगेटिव मार्किंग के रूप में काट लिया जाएगा। तो ये सिर्फ पासिंग मार्क होगा। और नेक्स्ट जो एडवांस टेस्ट होगा वो भी सेम यही रहने वाला है, इसमें भी फिफ्टी मल्टीप्लाई चॉइस के क्वेश्चन है वो पूछे जाएंगे। सेम यही क्राइटेरिया इसमें भी रहने वाला है। थ्री मार्क्स का एक क्वेश्चन होगा, एक मार्क्स है वो आपका काट लिया जाएगा। तो ये तो बात हो गई इसके जो रिटन टेस्ट के बारे में। सबसे अब हम बात करते हैं इसका जो फिजिकल असेसमेंट टेस्ट होगा वो किस प्रकार से रहने वाला है। तो फ्रेंड्स आप ये देख सकते हैं detail of physical assessment test. तो ये फिजिकल असेसमेंट टेस्ट है, इसमें जो पोस्ट नंबर 25 और जो पोस्ट नंबर 30 है उन दोनों के लिए इसमें बताया गया है कि आपका फिजिकल असेसमेंट टेस्ट में क्या-क्या आपसे करवाया जाएगा। तो इसमें सभी कुछ डिटेल दी गई है। आपको 100 मीटर की दौड़ है वो लगानी है। अगर आपकी एज 40 से 40 ईयर्स तक है तो आपको 25 सेकंड का टाइम दिया जाएगा। अगर 40 से 45 के बीच 28 सेकंड का समय दिया जाएगा और 45 से 50 के बीच है तो आपको 30 सेकंड का समय है वो इसमें दिया जाएगा। आगे इसमें दिया गया कि four length of hoses each 15 metres long from the appliance. तो इसमें ये हमें थोड़ा समझ में नहीं आ रहा है कि इसमें क्या आपसे करवाया जाएगा। इसमें कुछ होज वगैरह है कि फोर होज को आपको दूरी है वो तय करनी है या फिर कुछ इस प्रकार से ही कुछ रहने वाला है। नेक्स्ट इसमें आपको 10 metre length of come down, किसी रस्से या फिर किसी चढ़ाई पर आपको 10 मीटर चढ़ना है और उसके बाद में नीचे आना है। ये है, ये आपको दो बार करना होगा। इसके लिए भी टाइम है वो आपका दिया गया है, अलग-अलग एज ग्रुप के आधार पर अलग-अलग इसमें टाइम दिया गया है। नेक्स्ट इसमें आपको अपने वजन के किसी व्यक्ति को उठाकर है वो 25 मीटर की दूरी तक लेकर जाना है, तो इसमें भी समय है वो आपको अलग-अलग दिया गया है। आप इन सबको रीड कर सकते हैं। इसमें आपको पुशअप भी लगाने हैं और इसमें जो रेस है वो भी आपकी 1600 मीटर की रहने वाली है और उसके लिए आपको 10 मिनट, 12 मिनट और 14 मिनट का समय है वो दिया गया है। और रोप या वर्टिकल पाइप क्लाइंबिंग भी इसमें करवाया जाएगा, मतलब आपको किसी रस्से पर चढ़ना या फिर उसके ऊपर के चलना भी, उसको पकड़कर चलना भी होगा। तो ये सभी चीज़ें हैं ये फिजिकल असेसमेंट टेस्ट में आपसे करवाई जाएंगी। अगर आप ये पास कर लेते हैं उसके बाद आपका ड्राइविंग टेस्ट होगा और उसके बाद आपका प्रिलिमिनरी टेस्ट और जो एडवांस टेस्ट है वो होने वाला है। और जो फाइनल मेरिट जो आपकी प्रिपेयर होगी वो एडवांस टेस्ट के आधार पर ही प्रिपेयर होगी। तो आपको इन तीनों स्टेज से गुजरना है, उसके बाद आपका सिलेक्शन है वो इसमें होने वाला है। तो डियर फ्रेंड्स ये थी आज का हमारा कुछ सिलेबस के बारे में डिस्कशन। आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, अपने फ्रेंड्स में शेयर जरूर करें। अगर चैनल पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।